Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो जी सुबह का ये टाइम है, अभी सुबह के नौ बजे का टाइम है और बारिश हो रही है खूब ज़ोरों शोरों से। बहुत ही बढ़िया मौसम हो रहा है देहरादून का, काफ़ी अच्छा, काफ़ी तेज़ की बारिश हो रही है। तो देख सकते हैं आप बारिश कितनी तेज़ की हो रही है। सुबह का ये टाइम था और हस्बैंड जी ऑफिस गए हैं, आज गाड़ी लेके ही जाते हैं वैसे आजकल वो, पर आज हमारी गाड़ी लेके नहीं गए थे। जब भी बारिश वगैरह होती है तो ऑफिस से गाड़ी आ जाती है लेने के लिए। तो हस्बैंड चले गए हैं ऑफिस और उसके बाद मैं बस थोड़ा सा बालकनी में जाती हूँ उनको टाटा बाय बाय करने। उसके बाद अंदर आई तो देखा चलिए जल्दी से अपने लिए बना लेते हैं एक अदरक वाली चाय, क्योंकि मौसम इतना सुहाना है, ऐसे मौसम में चाय पीने का अपना अलग ही एक मज़ा होता है। तो सुबह की चाय मैंने अपनी आ, अकेले ही पी है आज, क्योंकि सोनी उस टाइम पे सो रही थी और बच्चों की भी छुट्टी थी। कल रात को ही डीएम ऑर्डर आ गया था, बच्चों की छुट्टी है, इसलिए फिर बच्चे और सोनी सानू ये सभी लोग आराम से ही उठे थे। तो मैंने अपनी चाय पी। चाय पीने के बाद आधा घंटे का मैंने रेस्ट लिया है। आज मेरे घर के काम भी थोड़ा सा लेट शुरू हो रहे हैं, दस बज गए होंगे, क्योंकि सब लोग सो रहे थे, बच्चे नीचे सो रहे थे और बिट्टू और मौसी उसके ऊपर बेड में सो रहे थे, अक्रिस नीचे हमारे साथ ही सोता है। तो बिस्तर भी फैलाई था, तो सोचा चले कोई बात नहीं, काम तो डेली होते हैं, टाइम से काम करने हैं, टाइम से काम करने हैं, डेली ना दिमाग में यही सारी चीज़ें चलती हैं। आज सोचा चलिए मौसम का मज़ा लेते हुए आराम से बैठ के अपनी चाय एंजॉय करते हैं। चाय पीने के बाद जो है मौसम को थोड़ा सा देखा, उसके बाद मैं चाय पीने भी ना आज मैं बालकनी में ही चली गई थी, क्योंकि बाहर का व्यू काफ़ी प्यारा था। उसके बाद चलिए लगते हैं अपने घर के काम में। सभी लोगों को उठा दिया है मैंने। जब बाहर का मौसम ख़राब होता है ना तो अंदर भी ऐसा लगता है कि बस अभी अंधेरा हो रहा है, क्योंकि अंदर इतनी लाइट नहीं आती है ना, अगर बाहर धूप नहीं आती है तो तो नींद बहुत अच्छी आती है। तो इन लोगों को जल्दी से उठाया है मैंने, क्योंकि मुझे भी अपने घर के काम निपटाने हैं, फिर काम करने में बहुत ज़्यादा लेट हो जाता है। तो आज बच्चों से बड़ा गुस्सा होके मैंने रिमोट लिया है, मैंने यहाँ पे अपने लिए भजन चला दिए थे। भजन सुनते सुनते मैं कर लूँगी जल्दी से अपने घर की क्लीनिंग, क्योंकि क्या होता है ना, जब बच्चे घर पे होते हैं, बच्चों की छुट्टी होती है, तो बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं होता कि रिमोट हम मम्मियों के हाथ में आ जाए। तो बच्चों को मैंने बोला आप लोग अपना नहाओ धो, इतनी देर में मुझे भजन सुनने दो, तो मैं जल्दी से अपने काम भी निपटा लूँगी। तो देखिए यहाँ पे सभी लोग ये अपना फ्रेश वगैरह होंगे, साथ साथ में नहाएंगे भी, फिर मैं इनको कराऊंगी नाश्ता। उससे पहले बेड वगैरह मैंने झाड़ लिया है और जो भी सोफ़े वगैरह सब कुछ रात को इधर से उधर फैला होता है, बच्चों के टॉयज़, बच्चों के कपड़े, कोई भी चीज़ अपनी प्लेस पे नहीं होती है, तो सबसे पहले इन सारी चीज़ों को मैं समेट लूँगी। क्योंकि जब बरसात का टाइम होता है ना तो पूरे घर में कपड़े कपड़े फैले होते हैं हर जगह पे, कपड़े सुखाने की बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो मैंने तो ये स्टैंड ले रखा है, इस स्टैंड की वजह से मेरी काफ़ी हेल्प हो जाती है, सारे कपड़े मेरे आराम से सूख जाते हैं। पर फिर भी जब बच्चे होते हैं घर में ना, तो बच्चे इधर उधर चीज़ें फैला देते हैं, बच्चों के टॉयज़ वगैरह सब कुछ इधर उधर फैले होते हैं। तो इनको पहले मैं इनके प्लेस पे रख दूँगी और इनको इनकी प्लेस में रखा हुआ आधा एक घंटा ही होता है कि बच्चे दोबारा से सारी चीज़ों को फैला देते हैं। तो बिट्टू यहाँ पे अपना ब्रश वगैरह करके, अब मैंने उसको बोला बेटा आप जल्दी से नहा लो, उसके बाद फ्री हो जाओ नहा के, क्योंकि वॉशरूम का काम ऐसा होता है, मुझे ये लगता है कि मेरे नहाने से पहले सभी लोग वॉशरूम के काम से फ्री हो जाए, ताकि फिर मैं नहाने से पहले अपने वॉशरूम को साफ़ सुथरा कर लूँ, उसके बाद ही मैं नहाने जाऊँ। नहीं तो फिर एक बार नहा लो, फिर बच्चे या फिर कोई भी बड़ा बाद में मेरे बाद नहाता है ना, तो फिर बाथरूम गंदा होता है और मैं अपने हिसाब से साफ़ नहीं कर पाती, तो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। और नहाने के बाद तो बिल्कुल भी वॉशरूम को साफ़ करने का मन नहीं करता। तो नहाने से पहले ये सारे काम हो जाते हैं तो ठीक रहता है। तो वन बाय वन इन सबको बोल दिया है आप एक एक करके नहाओ जल्दी से, ताकि मेरे नहाने तक बाथरूम बिल्कुल खाली हो जाए। उसके बाद मैं जल्दी से बाथरूम को साफ़ करूँगी, फिर मैं भी नहाऊँगी। घर की साफ़ सफाई के साथ साथ बाथरूम की सफाई भी मैं डेली करती हूँ। हालांकि डेली डीप क्लीन नहीं हो पाता, मतलब डेली उस तरीके से क्लीनिंग नहीं होती कि मैं एक एक चीज़ को घिस घिस के साफ़ कर दूँ, पर हाँ डेली इतनी क्लीनिंग मैं ज़रूर करती हूँ बाथरूम की भी कि जैसे बच्चे क्या होते हैं ना, नल वगैरह छूते हैं और हस्बैंड जब नहा के जाते हैं तो कपड़े उनके कहीं पे वो चौक फैला के, कहीं पे वो साबुन फैला के ऐसे ही चले जाते हैं। तो इसीलिए वो सारी चीज़ों को ठीक ठाक रखना। फिर जो टाइल्स होते हैं, जो हमारी नीचे फर्श होती है, उसको तो डेली मैं साफ़ करती हूँ। जो हमारा कबोर्ड एरिया होता है और जो हमारा सिंक होता है, वॉश बेसिन, तो वो चीज़ें भी मुझे डेली साफ़ करनी पड़ती है, क्योंकि ये चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको कि आपको डेली साफ़ करना ही पड़ता है। नहीं तो अगर आप डेली साफ़ नहीं करेंगे तो धीरे धीरे ना वॉशरूम में काफ़ी ज़्यादा चिकनाहट होने लगती है, तो इसलिए ये सफाई डेली करनी पड़ती है। तो देखिए जी, यहाँ पे पूरे घर में मैंने झाड़ू लगा ली है और झाड़ू लगाने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा कपड़े थे, इन कपड़ों को जल्दी से कर लेंगे तय, क्योंकि कपड़े तो ऐसे हैं कोई दिन ऐसा नहीं होता जब घर में कपड़े नहीं होते तय लगाने के लिए। और कपड़ों को देख देख के मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। कपड़े इतने होते हैं ना कि मैं धोने में उतना परेशान नहीं होती हूँ जितना परेशान कि मैं इनकी तय लगाने में होती हूँ। मुझे कपड़ों की तय करना बिल्कुल नहीं पसंद, पर वही है, घर का काम करने में आपकी मर्जी तो होती नहीं है, मन हो चाहे ना हो, काम सारे करने पड़ते हैं। तो देखिए यहाँ पे सानू बेबी हमारा हो गया है नहा धो के बिल्कुल तैयार। और जब तक मैं बच्चों को कपड़े वगैरह देती हूँ, मेरे बच्चे नहाते हैं, इतनी देर में सानू अपना नाश्ता वगैरह कर लेगा, उसके बाद जो है मैं बच्चों को भी नाश्ता दूँगी। तो अक्रिस ने भी नहा लिया था यहाँ पे, इस टाइम पे बिट्टू भी नहा चुकी थी और अब गई थी मेरी सिस्टर नहाने के लिए। वो जब तक नहा के बाहर आएगी इतनी देर में मुझे करना था नाश्ता तैयार। तो नाश्ते में आज मैं बनाने वाली हूँ बेसन के चीले सभी लोगों के लिए, क्योंकि सानू जो है ना उसको चीले वगैरह काफ़ी पसंद काफ़ी पसंद है मतलब, और उसकी मम्मा उसको डेली डेली रोटी सब्जी नहीं देती है।
जैसे कभी चीला दे दिया, कभी दलिया बना दिया, तो अलग अलग चीज़ें देती रहती है। तो इसीलिए वो डेली डेली रोटी नहीं खा पाता, मतलब वो खा तो लेता है पर वही होता है कि आ, मम्मा उसकी नहीं देती है, वो मतलब चेंज कर करके उसको नाश्ता देती है। तो मैंने उससे सुबह पूछ लिया था कि सानू क्या खाएगा, उसने बोल दिया था कि चीला बना देना। तो यहाँ पे ना मैंने आज नाश्ते में सभी के लिए चीला ही बनाया था, तो सबको जल्दी से मैं यहाँ पे चीला बना के खिला दूँगी। हस्बैंड जी के लिए मॉर्निंग में मैंने गर्मा गर्म चीले बना के वो चटनी के साथ खा के चले गए थे। और चटनी तो मैंने आपको बोला था मेरे फ्रिज में हमेशा रहती है, तो चटनी जो है मैं ऑप्शन रखती हूँ, कभी जैसे आलू के पराठे बनाए या फिर कुछ भी चीले वगैरह बनाए ना, तो चटनी रहती है तो नाश्ते के लिए ठीक रहता है। यहाँ पे बेसन को मैंने घोल लिया था पहले ही। बेसन में मैंने यहाँ पे एक बड़ा साइज़ का प्याज डाल दिया है, आप चाहे तो टमाटर भी डाल सकते हैं, मैंने टमाटर स्किप कर दिया, खाली प्याज डाला है। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे ना अजवाइन डाल दिया था हाथ से क्रश करके। बाकी बेसिक मसाले प्याज सॉरी नमक, मिर्ची वगैरह, हल्दी पाउडर थोड़ा सा वो डाला है। अब जो हमारा पैन है ना, इस पैन पे मैंने हल्का सा लगा लिया है ऑयल। ऑयल बहुत ज़्यादा लगाने की कोई ज़रूरत नहीं होती, बस एक दो ड्रॉप ऑयल लगाना है। ऑयल लगाने के बाद हम इसमें चीला बनाना शुरू करेंगे। और जो ये हमारा मैसर होता है, जब भी मैं चीले बनाती हूँ इस मैसर की हेल्प मैं ज़रूर लेती हूँ, क्योंकि क्या होता है ना, मैसर से अगर आप इस तरीके से दबा दबा के चीला बनाते हैं तो क्या होता है, ऑयल की ज़रूरत आपको ज़्यादा नहीं पड़ती है और आपका चीला बहुत अच्छे से कुक हो जाता है, एकदम कुरकुरा बन के तैयार होता है। तो देखिए बैक साइड में मैंने बिल्कुल भी ऑयल नहीं लगाया था, बस एक साइड ऑयल लगाया था और बिल्कुल कुरकुरा सा चीला बन के तैयार हो गया है। यहाँ पे मैं फटाफट से गर्मा गर्म चीले बनाते जाऊँगी और सबको मैंने खाने के लिए बिठा दिया है। तो मैं ऐसे ही करती हूँ, जब भी सबको नाश्ता वगैरह कराती हूँ तो सबकी प्लेट लगा लेती हूँ और जल्दी जल्दी से अपना खाना बनाना शुरू कर देती हूँ। तो सभी लोग गर्म गर्म नाश्ता कर लेते हैं। और अगर आप किसी को कोई भी चीज़ गरम गरम बना के खिलाते हैं उसका अपना अलग ही सुकून होता है। खाना तो हर किसी को पसंद है, पर अगर आप किसी को प्यार से बना के खिला रहे हैं ना तो ये बहुत बड़ी बात होती है, बहुत ही बड़ा पुण्य तो होता है ये। साथ में हम लेडीज़ को ये काम करने में सुकून बहुत मिलता है, क्योंकि किसी को बना के अगर आप खिलाते हो, उसने आपकी तारीफ़ करी, उसने आपको थोड़ा सा भी दुआ दे दी ना, तो मन एकदम खुश हो जाता है। सबको गर्मा गर्म नाश्ता कराने के बाद यहाँ पे मैं भी बैठ के नाश्ता कर लूँगी। और मेरी एक प्यारी सी सब्सक्राइबर हैं जिनका मुझे कमेंट आया था कि दीदी जब भी आप लोग खाना खाते हैं अपनी फैमिली के साथ मिलके तो वीडियो ज़रूर बनाया करिए। तो हमेशा तो नहीं हो पाता, तो कभी कभार मैं कोशिश करती हूँ कि खाते टाइम भी आप सबको दिखा दूँ।
कि मतलब अच्छा लगता है ना जो लोग अपनी फैमिली से दूर रहते हैं। कई लोग मेरे सब्सक्राइबर ऐसे हैं जो अपने परिवार से नहीं मिल पाते, उनकी फैमिली में कम लोग हैं, तो वो इस तरीके से अगर हमको साथ में देखते हैं तो उनको काफ़ी अच्छा लगता है। और मैं समझ सकती हूँ क्योंकि चाहे कोई कितना भी आपके क्लोज़ हो, पर जो आपकी फैमिली होती है उनसे ज़्यादा लगाव आपको किसी से नहीं होता। ये चीज़ हकीकत है। और फैमिली का जो प्यार होता है, जो अपनापन होता है ना, वो बहुत कम लोगों के नसीब में होता है। तो इसीलिए ये पल जो होते हैं ना, इनको बहुत अच्छे से इंजॉय कर लेना चाहिए। तो उनके कहने पे मैंने थोड़ा सा खाने की वीडियो भी शूट करी थी ताकि आप लोग देख लो, क्योंकि अगर आप लोग कुछ रिक्वेस्ट करते हैं, अगर मैं उसको पूरा कर पाती हूँ तो मुझे बहुत खुशी होती है। तो चलिए जी, नाश्ता वगैरह करने के बाद अब मुझे नहाना था। मुझे आप आज अपने बाल धुलने थे, तो बाल धुलने के लिए इसीलिए वीडियो बना रखा है क्योंकि आप लोगों को ना ये लगता है कि दीदी आप अपने बालों के बारे में हमें एक एक चीज़ की जानकारी दो। हालांकि ऐसा कोई सीक्रेट तो है नहीं, पर हाँ अगर आप बोलते हैं कैसे आप अपने हेयर वॉश करते हैं, कैसे आप ऑयलिंग करते हैं, कैसे आप अपने बालों में कंघी करते हैं, तो आप ये सारी चीज़ें मेरी जानना चाहते हैं। तो मैं भी मतलब एक नॉर्मल इंसान हूँ, मैं कोई अलग सी चीज़ तो नहीं करती। नॉर्मली जैसे बाल धुलते हैं वैसे ही मैं भी धोती हूँ। तो देखिए एक जग में मैंने थोड़ा सा शैम्पू ले लिया था, जितनी की मेरे बालों को ज़रूरत है शैम्पू की। और अभी जो है बालों में इतना ऑयल नहीं था, मेरा पसीने से बाल बहुत चिपकू चिपकू से हो गए थे। जब मैंने अपने बालों में ऑयल लगाया होता है तो मैं दो बार शैम्पू कर लेती हूँ। एक बार के शैम्पू से ऑयल अच्छे से बालों से निकल जाता है, जितनी भी गंदगी होती है, और दूसरे बार के शैम्पू से आपके बालों में जो भी थोड़ा बहुत ऑयल बच जाता है वो निकल जाता है और बालों की गंदगी सारी दूर हो जाती है। तो अभी तो मैंने आपको जल्दी से दिखा दिया, पर जब भी मैं अपने बाल धुलती हूँ मैं कम से कम पाँच मिनट आराम से अपनी स्कैल्प में मसाज करती हूँ ज़रूर, क्योंकि गर्मियों के टाइम पर क्या होता है ना, जब भी हम काम करते हैं हमें इतना पसीना होने लगता है कि हमारी स्कैल्प में सारा पसीना जमा हो जाता है और धीरे-धीरे वो गंदगी बनने लगती है, फिर हमारे स्कैल्प से बहुत गंदी स्मेल आने लगती है। तो स्कैल्प को आपको बहुत अच्छे से मसाज करना होता है। जब भी आप अपने बालों में शैम्पू करते हैं आपकी स्कैल्प में गंदगी नहीं रहनी चाहिए। सबसे मेन होता है आपके बालों की स्कैल्प, जो कि स्कैल्प अगर आपकी जड़ें जो है वो साफ़ सुथरी है तो आपके हेयर फॉल भी कम होगा। बाहर जाना था मुझे आज कहीं, तो चलिए हम लोग निकल गए हैं घर से। तो घर से निकल गए हैं हम लोग, कहाँ जा रहे हैं वो मैं आपको अभी बताती हूँ। उससे पहले यहाँ पे बच्चों के लिए मैंने ना ले रखे थे चिप्स, तो बच्चों को चिप्स, कुरकुरे, नमकीन वगैरह ये सारी चीज़ें ही पसंद आती हैं। और आज मॉर्निंग से जो बारिश थी, बहुत तेज़ की बारिश थी, घर से निकलने का टाइम नहीं हो पा रहा था कि बारिश कम हो तो हम लोग निकलें, तो बड़ी मुश्किल से बारिश थोड़ा कम हुई है, इसलिए हम लोग घर से निकल गए हैं। और आप सबकी बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट होती है मुझे कि दीदी आप जब भी अपने देवर जी देवरानी जी के घर पे जाते हैं तो वीडियो ज़रूर शूट करना, हमें उनका घर दिखाना। तो आज मैं अपने देवर जी देवरानी जी के घर पे जा रही हूँ। तो बीच में आपको पता है वो हमारे घर पे आए थे जब मेरी सिस्टर आई थी, तो वो बोल के गए थे कि दीदी उसको लेके ना, सोनी को लेके घर पे आना करके। तो मैंने कहा चलिए चलते हैं। वैसे तो मेरा आना कम हो पाता है, हालांकि वो बोलते बहुत बार है, खैर बोलने की तो ज़रूरत भी नहीं है, वो ये भी मेरा ही घर है, जैसे मैं अपने घर में रह रही हूँ वैसे देवर जी उनका घर भी मेरा ही घर है। पर वही होता है ना, मेरे पास टाइम नहीं हो पाता क्योंकि दोनों बच्चे स्कूल वाले हैं, दोनों बच्चों के ट्यूशन है, तो मेरे को इतना टाइम नहीं मिल पाता। और मेरे देवर की बेटी है निक्की, वो अभी थोड़ा सा छोटी है तो इसलिए वो लोग आ जाते हैं। कल को अगर उनकी भी क्लासेस बड़ी हो जाएंगी, उनकी भी फैमिली और बड़ी हो जाएगी, तो उनके लिए भी मुश्किल हो जाएगा क्योंकि बच्चों के साथ ना हर चीज़ का टाइम देखना पड़ता है। तो देखिए हम लोग जा रहे हैं उनके घर पे और जो सामने आपको घर दिख रहा है इसी में रहते हैं हो वो लोग, इसी घर में रहते हैं, रेंट पे रहते हैं यहाँ पे। तो आज हम उनके घर पे जा रहे हैं और जल्दी से घर के काम निपटा के, जब मुझे बाहर जाना होता है तो जल्दी जल्दी घर के सारे काम निपटा के बाहर जाने की बारी आती है, तो उस दिन काम और फटाफट निपटाने पड़ते हैं। तो चलिए जी हम लोग पहुंच गए हैं उनके घर पे, जल्दी से चलते हैं। वैसे उनको कॉल करके मैंने बता दिया था बिट्टू को बोल के कि बेटा आप चाचा को कॉल कर दो कि हम लोग आज आपके घर पे आएंगे, क्योंकि अगर किसी के घर पे जाना होता है तो बता के जाओ ना, ठीक रहता है। क्योंकि मैं जब अकेले जाती हूँ मैं तो कितनी बार बिना बताए भी चले जाती हूँ। तो अभी मेरी बहन को लेके जाना था तो थोड़ा सा ये होता है कि चलिए मेहमान है वो उनकी, मैं तो खैर हमारी तो एक ही घर की बात है, मैं तो कभी भी चली जाऊँ बिना बताए भी तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पर जब किसी मेहमान को लेके जा रहे हैं तो एक बार बताना ज़रूरी हो जाता है। तो चलिए यहाँ पे हम लोग पहुँच गए हैं और बनाना हम लेके आए थे, मतलब मेरी बहन ही लेके आए थे उनके लिए। तो बच्चों ने आते ही सबसे पहले बनाना ही मांग लिया है। तो चाहे किसी के लिए ले जाओ कुछ करो, पर वही होता है बच्चों के लिए ही होती है सारी चीज़ें। और हाँ मैं आपको बता दूँ, ये वीडियो ना मेरा थोड़ा सा पुराना है, ये वीडियो काफ़ी दिन पहले का है। मैं काफ़ी दिन से इसको डालने का सोच रही थी पर मेरे माइंड से बिल्कुल ये वीडियो स्किप हो गया। वो तो ठीक हुआ मेरे से डिलीट नहीं हुई ये क्लिप, नहीं तो ये वीडियो मैं आपके साथ शेयर नहीं कर पाती क्योंकि पुराना वीडियो है तो आपको बताना सही समझा मैंने, तो सोचा चलिए आपको बता देती हूँ। तो चलिए जी यहाँ पे चाय बन गई है, पानी वगैरह हम लोग पी चुके हैं, अब आराम से बैठ के चाय पीते हैं। उसके बाद मैंने कोई भी वीडियो शूट नहीं करा क्योंकि सानू बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा था अपनी मम्मा को, तो उसकी वजह से फिर हम कोई भी, मतलब वही होता है ना, बच्चा अगर परेशान हो जाता है तो फिर कोई किसी का मन नहीं लगता। तो हम लोग ज़्यादा रुके भी नहीं, हम लोग डेढ़ दो घंटा, मुश्किल से दो घंटा रुके होंगे वहाँ पे। डेढ़ बजे के करीब हम लोग पहुँचे थे और तीन बजे हम लोग वहाँ से आ गए थे क्योंकि सानू बहुत रो रहा था और चार बजे मेरे बच्चों को ट्यूशन जाना था, तो इसलिए बस ये हो गया चलिए थोड़ा देर के लिए सही हम लोग होके आ गए थे। लंच वगैरह इन्होंने बन के तैयार करा था बना के, तो लंच करा हमने। उसके बाद हम लोग आ गए थे घर के लिए। फ़िलहाल चलिए आज की वीडियो को यहीं पे एंड करूँगी मैं। उम्मीद करूँगी आपको मेरा आज का वीडियो भी पसंद आया होगा।
अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना।